अभी तक इस वीडियो सीरीज़ के अंदर हमने रूट, स्टेम, लीफ, फ्लावर ये चार टॉपिक कवर कर लिए हैं। अब हमें देखना है Inflorescence. तो कभी अगर आपने कोई पौधों को करीब से देखा होगा तो उसमें आपने पाया होगा कि कुछ पौधों के अंदर फूल एक जगह पर एक ही होता है, यानी सिंगली ही प्रोड्यूस्ड होते हैं फूल। तो ऐसे फूलों को हम कहते हैं Solitary Flower, यानी एक जगह पर एक ही फूल। The flower is produce singly, right. और कभी-कभी आपको कुछ पौधों के अंदर फूलों का गुच्छा दिखता होगा, उसे हम कहते हैं Inflorescence. अगर उस Inflorescence को, मतलब फूल के गुच्छे को करीब से देखेंगे आप तो आपको पता चलेगा कि उनके अंदर जो फूल है वो एक पर्टिकुलर पैटर्न में अरेंज्ड है और सारे के सारे जो फूल है वो एक स्पेशल डंडी के ऊपर अरेंज्ड है। उस स्पेशल डंडी को हम कहते हैं Floral axis या फिर Peduncle. तो अगर कोई आपसे पूछे कि Define Inflorescence, तो आप जवाब देंगे कि inflorescence is a natural cluster of flower, यानी कि एक नेचुरल फूल का गुच्छा है जो कि प्रोड्यूस होता है on a special reproductive axis called as peduncle. या फिर आप कह सकते हैं कि inflorescence is defined as arrangement of flowers on the floral axis, right. तो अब इस Inflorescence का प्लांट को क्या फायदा होगा, इसका क्या Significance है, राइट। तो इसका इंपॉर्टेंस आप देखेंगे कि अगर आप एक प्लांट को दूर से देख रहे हो और वहाँ पर Solitary Flower है और दूसरे प्लांट के अंदर फूल का गुच्छा है, मतलब Inflorescence है, तो आपको ऐसा लगेगा कि जो Inflorescence वाला प्लांट है वो ज़्यादा अट्रैक्टिव है और वो कॉन्स्पिक्यूअस है, यानी दूर से ही दिख जाता है, जल्दी दिखता है, नोटिस जल्दी हो जाता है। तो जो Inflorescence है that makes flower more conspicuous and attractive. तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो पॉलिनेटर्स है, यानी इंसेक्ट्स है या फिर बर्ड्स है जो पॉलिनेशन में मदद करते हैं, उनको दूर से ही नोटिस हो जाएगा कि यहाँ पर फ्लावर है और क्योंकि ये अट्रैक्टिव है तो वहाँ पर पॉलिनेटर्स जल्दी जाएंगे और वो वहाँ पर जाने के बाद में एक ही विजिट के अंदर बहुत सारे फूलों को पॉलिनेट कर सकते हैं, right. Many flowers can be pollinated at a time. अब क्योंकि इस गुच्छे में सारे के सारे फूल तो एक साथ खुले हुए नहीं होंगे, कुछ खुले हुए हैं, कुछ एक दो दिन बाद खुलेंगे, कुछ बड स्टेज में हैं, यानी स्टेप बाय स्टेप फूल खुलते हैं। तो एक विजिट के अंदर उतने ही फूल पॉलिनेट होंगे जो अभी खुले हुए हैं, यानी अभी बचे हुए को चांस है खुलने का और पॉलिनेट होने का। तो इस दौरान अगर कोई अनफेवरेबल कंडीशन आ जाए, वेदर कंडीशंस चेंज हो जाए और उसके वजह से जो खुले हुए फूल है वो झड़ जाए या फिर उनका लॉस हो जाए, तो अभी भी प्लांट को चांस है कि जो अगले फूल है जो बाद में खुलेंगे उनके अंदर पॉलिनेशन होकर वो सीड बना सकता है, यानी कि नेक्स्ट जनरेशन बनाने का अभी भी चांस है प्लांट को।
तो Inflorescence के वजह से जो लॉस होता है अनफेवरेबल कंडीशन की वजह से, वो रिड्यूस डाउन किया जा सकता है और प्लांट को अभी भी चांस है अपनी नेक्स्ट जनरेशन बनाने का। और इस Inflorescence का सबसे इंपॉर्टेंट फ़ायदा ये है कि इसे आप यूज़ कर सकते हैं as a criteria for identification of the plant and for classification of the plant. अब आप Inflorescence से प्लांट को आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं? तो जब आप प्लांट स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कुछ फैमिलीज या फिर कुछ प्लांट्स के अंदर उस पर्टिकुलर टाइप का ही Inflorescence या फिर अरेंजमेंट आपको देखने को मिलेगा फूलों का। तो अगर आपको वैसी अरेंजमेंट किसी अननोन प्लांट के अंदर मिल रही है तो आप जज कर सकते हो कि हो सकता है कि ये प्लांट उस फैमिली को बिलोंग करता हो। तो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो प्लांट्स को और उन्हें क्लासीफाई भी कर सकते हो on the basis of inflorescence.